Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूँ स्वाति, आपकी spoken English course की एजुकेटर, और आज इस video में हमारा जो टॉपिक है क्विक बाइट्स, इसमें क्विकली क्विकली हम क्या सीखने वाले हैं, ऑल अबाउट फूड जो हमारी सीरीज चल रही है, इसमें we are going to understand today how to appreciate food, ways to appreciate food. मतलब कि आप कभी आपने कुछ टेस्टी सा खाया, यम्मी सा कुछ खाया, तो आप उसकी तारीफ क्या करोगे, टेस्टी, यम्मी या मैक्सिमम डिलिशियस, और तो कुछ बोलते ही नहीं हो। तो आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप खाने की तारीफ कर सकते हो और जिसने खाना बनाया है उसका दिल जीत सकते हो। Let's start. सबसे पहला है वाओ इट टेस्ट्स ग्रेट। तो जैसे आपको बोलना है मम्मा ने बनाया, let's say see I love gulab jamun, so I am going to again take the name. So अगर आपकी माँ ने बनाए गरम गरम गुलाब जामुन, ओके, और आपने खाया, सॉफ्ट कटा मुंह में डाला, and you will say mama they are heavenly, it tastes like it. एक आपने खाया, सिंगल खाया, इसलिए आप इट बोल रहे हो, तो इट टेस्ट्स ग्रेट मतलब इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। हेवनली अगर हम बोलते हैं तो हेवनली का मतलब होता है अमृत है, अमृत। So I am so glad I ordered this pizza, it tastes great. अच्छा हुआ मैंने यही वाला पिज्ज़ा ऑर्डर किया, क्या अमेजिंग टेस्ट है इसका, मतलब it tastes great. Next is really good. बहुत सिंपल है। Have you tried the chocolate cake, it's really good. ठीक है, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्राई किया है, it's really good. Next is wow, whatever food you are eating is amazing, मतलब wow this pasta salad is amazing. अब ये तो वो थे जो हम लाइक नॉर्मली बोलते जाते हैं। अब आते हैं कुछ बेटर वर्ड्स में। Yummy, this cheese cake is really yummy, I am going for another slice. ये जो चीज़ केक है, blueberry cheese cake, that is yummy. मैं एक और स्लाइस खाने वाली हूँ। I am going for another slice मतलब मैं एक और स्लाइस ले रही हूँ। फ्लेवरफुल, फ्लेवरफुल का मतलब है जिसमें बहुत सारा, it which is full of flavour. जैसे बिरयानी अगर आप खा रहे हो तो बिरयानी के हर एक बाइट में you can have the flavour, आपको हर एक बाइट में फ्लेवर फील हो रहा है। So flavorful, I love how flavorful this soup is with all the fresh herbs and vegetables in it. मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है, या मैं बहुत खुश हूँ, या मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहा हूँ किस चीज़ को। ये सूप जो मैं पी रहा हूँ ये कितना फ्लेवरफुल है, इसमें जो हर्ब्स डले हैं पूरे और जितने भी वेजिटेबल्स हैं उनका इतना अच्छा टेस्ट आ रहा है। माउथ वाटरिंग मतलब ऐसा कुछ जिससे आपके मुंह में पानी आ जाए। जैसे कि आपको यहाँ कुछ दिख रहा है क्या? Can you see something here? What is this? क्या है ये? समथिंग जिससे हमारे मुंह में पानी आ जाता है। जैसे मेरे मुंह में आ गया, वो है पानी पूरी। So his mom makes such mouth watering cakes that I just can't wait to go over to his house tonight. अब यहाँ एक एग्जाम्पल हमने दिया है कि उसकी मम्मा इतने माउथ वाटरिंग केक्स बनाती हैं कि मैं बस वेट ही नहीं कर सकता रात में उसके घर जाने का, क्योंकि मैं जाऊँगा, उसकी मम्मा ने एक केक बना के रखा होगा और मैं उसे खाऊंगा। आह, लवली। नाउ नेक्स्ट इज, अब हम थोड़े बेटर वर्ड्स की तरफ आते हैं और अच्छे। Appetizing. Appetizing, say it with me. Appetizing. Appetizing का मतलब होता है लुक्स और smells attractive, making you feel hungry. कोई चीज़ जो इतनी टेस्टी दिख रही है जिसकी वजह से आपका मन करता है खाने का, आपको भूख लग जाती है। मतलब कोई चीज़ इतनी सुंदर तरीके से सजी हुई है, वो दिखने में ही इतनी अच्छी है कि आपको भूख लग जाती है, उसको बोलते हैं हम एपेटाइजिंग। एग्जाम्पल देख लेते हैं। The melted cheese of a grilled cheese sandwich is extremely appetizing when I'm hungry. तो जब आपको भूख लग रही है और एक वेजिटेबल सैंडविच है, आपको चाहिए चिकन सैंडविच भी हो सकता है, तो एक सैंडविच है जिसमें से वो चीज़ जो है वो मेल्ट होते हुए नीचे आ रहा है। सो, क्या आपको भूख लग रही है? क्या अगर आपको ऑलरेडी भूख लग रही थी तो आपकी भूख बढ़ जाएगी? Yes, that happens. Scrumptious एक बहुत ही प्यारा वर्ड है। स्क्रम्शियस का मतलब होता है एक्सट्रीमली टेस्टी और डिलीशियस। स्क्रम्शियस मतलब कोई चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस है। इसको आप क्या बोल सकते हो? Like placing her nose up on the apple pie, the pastry chef got a whiff of the scrumptious smelling tart. तो जैसे ही वो जो शेफ था उसने अपनी नाक को एप्पल पाई के ऊपर रखा उसको स्मेल करने के लिए, तो जो उसको एक खुशबू आई, एक स्क्रम्शियस पेस्ट्री की, एक स्क्रम्शियस टार्ट की खुशबू आई जो कि बहुत अच्छी थी। जिसके बाद आपको बस एक स्पून लेना है, उसको धीरे से काटना है और अपने मुंह में डालना है, और आपको जो भी फ्लेवर पसंद है, पाइनएप्पल, चॉकलेट, ब्लैक फॉरेस्ट और strawberry, everything, red velvet cake, red velvet pastry, okay, या रेनबो पेस्ट्री या custard pastry, whatever it is, it's in your mouth right now. अब आते हैं हम ल्यूशियस। ल्यूशियस का मतलब क्या होता है? हैविंग अ प्लीजिंगली रिच और स्वीट टेस्ट, जो कि बहुत ही टेस्टी है, लाइक जिसका टेस्ट बहुत स्वीट है और वो एकदम रस भरा है। जैसे कि एक वो जो होता है ना मिट्टी का छोटा सा मटका जैसा, उसको क्या बोलते हैं उसको, छोटा सा जो मिट्टी मिट्टी का मटका होता है, आम, कुछ तो बोलते हैं उसको, ठीक, कुल्हड़ जैसा जो होता है, उसमें से निकले हैं एकदम सॉफ्ट, एकदम ही सॉफ्ट, जो मुंह में जाके घुल जाएं ऐसे बंगाली रसगुल्ले।
उसको आपने ऐसे निकाला, उसका जो स्वीट टेस्ट है इट्स ल्यूशियस, एकदम रस से भरा हुआ। सो, इसके लिए भी एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। I wanted to take a bite of the luscious apple. कभी कभी एप्पल्स भी ऐसे होते हैं ना, जैसे खाओ उसका, उसका जो रस होता है वो इट्स, इट कम्स आउट, वो इतना ज़्यादा टेस्टी होता है, जस्ट लाइक दिस वन, ठीक है। This is the sandwich that we were talking about. तो इसके लिए आप बोल सकते हो wow this apple is luscious, what a luscious apple, या what a luscious pineapple, anything that you want to say. अब है डिलेक्टेबल। डिलेक्टेबल का मतलब क्या होता है? Extremely good to taste, smell और लुक इट। कोई ऐसी चीज़ जो देखने में, स्मेल करने में, खाने में बड़ी अच्छी है, उसको हम बोलते हैं delectable. So delectable smells rose from the kitchen. एक डिलेक्टेबल स्मेल मतलब एक बहुत ही टेस्टी स्मेल जो है किचन से आ रही थी। अब है पैलेटेबल। पैलेटेबल, पैलेटेबल, पैलाटेबल नहीं बोलते इसको, और पैलेटेबल भी नहीं बोलते, पैलेटेबल। पैलेटेबल मतलब होता है विद एन अग्रीएबल और प्लेजेंट टेस्ट, जिसका टेस्ट अच्छा होता है, हाँ ठीक है, अच्छा बना हुआ है। The berries also make a very palatable jelly. जो बेरीज हैं उससे भी बहुत टेस्टी जेली बनती है। एंड देन टूथसम। टूथसम का मतलब होता है टेम्पटिंगली टेस्टी, जो एकदम ऐसे जिसको देख के मुंह में पानी आ जाए वैसा उसको बोलते हैं toothsome. The toothsome texture of these burgers is unbelievable. ये जो बर्गर्स हैं इनका जो टूथसम टेक्सचर है वो अनबिलीवेबल है, राइट। अब है सेटिस्फाइंग, मतलब wow this, this like this pasta is so satisfying. Satisfying का मतलब fulfilling and enjoyable. Example, raw food is much more nutritious than cooked food and is more satisfying in smaller quantities. जो कच्चा खाना होता है वो पके हुए खाने से ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है, और अगर आप थोड़ी क्वांटिटी में लो तो वो ज़्यादा सेटिस्फाइंग भी होता है। नेक्स्ट इज नेक्टरस। नेक्टर का मतलब क्या होता है? नेक्टरस मतलब anything which is the food of God और द ड्रिंक ऑफ गॉड, एकदम भगवान के खाने जैसा अमृत भरा। So strawberry smoothies is nectarous for me. Morning में, ब्रेकफास्ट में if I get you know strawberry smoothies, वो मेरे लिए क्या है? अमृत है। अब है फिंगर लिकिंग गुड। अब ये तो के एफ सी के उसमें सुना ही होगा। फिंगर लिकिंग गुड मतलब कोई चीज़ इतनी टेस्टी कि आप अपनी उंगलियां चाटते रह जाओगे। So these fries are finger licking good. अब ये तो मैंने क्या बताया आपको कि किसी चीज़ को, फूड को आप किस तरीके से उसकी तारीफ़ कर सकते हो, लेकिन ऐसे बहुत सारे और भी तरीके होते हैं जो हम अपने Next Video में देखेंगे। लेकिन अब खाने की तारीफ़ के लिए आप क्या बोल सकते हो, जैसे वाओ इट्स टूथसम, या इट इज़ सो फ्लेवरसम, या इट इज़ फ्लेवरफुल। अब आप उसके साथ लाइन्स ऐड करो दैट इसका जो सॉल्टी टेस्ट है, या इसका जो स्वीट टेस्ट है, या इसका जो टेक्सचर है, ये जो इतना फ्लेकी है, या जो है ना ये इतना मॉइस्ट है, वो कितना अच्छा लग रहा है। तो अब मैंने आपको जो तीनों चीज़ें बताई हैं, एक बताया मैंने आपको कि फूड का टेस्ट क्या होता है, उसका टेक्सचर को आप कैसे एक्सप्लेन करते हो और उसका टेस्ट को आप कैसे अप्रिशिएट करते हो। ये सब आप जब ऐड करते हो ना एक साथ, तब आप कहीं जाके एक बहुत अच्छी जो है तारीफ़ कर सकते हो। इवन अगर आप लिख रहे हो तो भी आप बोल सकते हो, ठीक है। So that is it for this video. मिलते हैं बहुत जल्दी हमारे Next Video में, जहां मैं आपको ऐसे ही कुछ टेस्टी टेस्टी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। ये है हमारी magnet brains की जो website which is W W W dot magnet brains dot com. इसके होम पेज पे you can find spoken English का tab. Click on the tab and you will find this. इसमें आपको वॉच नाउ पे क्लिक करना है एंड आपके सारे कैटेगरीज यहाँ पे शो होने लगेंगे। जो भी आपको वीडियो देखना उस पर क्लिक करो and this is how your video will start. Clear? Thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी। Do not forget to like, share and subscribe this video. Bye.